दोस्तों, cursive writing के कैपिटल लेटर्स को फोर लाइन की नोटबुक में किस तरह से लिखा जाता है, मैं इसके ऊपर पहले ही काफ़ी वीडियोस बना चुका हूँ, जिसमें मैंने स्टेप बाय स्टेप हर वर्ड को किस तरह से बारीकी के साथ और बहुत ही तफसील के साथ एक एक वर्ड किस तरह से बनाया जाता है इसके बारे में बताया था। अगर आप कैपिटल लेटर्स को सीखना चाहते हैं तो आप उन तमाम लेसन्स को देख लें, जिसकी मदद से आप बहुत ही आसानी से घर बैठे बिना किसी की हेल्प के बहुत ही इजीली खुद से इन वर्ड्स को बनाना सीख सकते हैं। तो इसके बाद मैंने एक लाइन, मतलब दो लाइन के बीच में वर्ड्स को किस तरह से लिखा जाता है, कैपिटल वर्ड्स को किस तरह से लिखा जाता है, इसके बारे में बताया था। अब इसके बाद बारी आती है स्मॉल लेटर्स की। अगर फोर लाइन में हम कैपिटल लेटर्स बनाएं तो इसमें ऊपर की जो तीन लाइनें हैं इसके अंदर तमाम कैपिटल वर्ड्स बनते हैं। कुछ दो चार वर्ड्स ऐसे हैं जो चार लाइनों के अंदर बनते हैं, बाकी तमाम वर्ड्स तीन लाइनों में बनते थे। लेकिन स्मॉल लेटर्स में ये चीज़ हम फॉलो नहीं कर सकते। स्मॉल लेटर्स में थोड़ा सा अलग मेथड है, मैं यहाँ पर वो मेथड बताता हूँ और उसके बाद वर्ड ए से हम शुरुआत करेंगे। तो अगर हम देखें तो सबसे पहले आप अगर देखें तो ऊपर की जो तीन लाइनें हैं, इन तीन लाइनों के बीच में कुछ वर्ड्स बनते हैं और फिर उसके बाद नीचे की तीन लाइनों के बीच में कुछ वर्ड्स बनते हैं और उसके बाद बीच की इन दो लाइंस के बीच में भी कुछ वर्ड्स बनते हैं और कुछ ऐसे वर्ड्स भी हैं जो चार लाइनों के बीच में बनते हैं। तो इस तरह से इन चार पैटर्न में अलग-अलग वर्ड्स हम बनाते हैं। कुछ में हम तीन लाइनों का यूज़ करते हैं, कुछ में नीचे की तीन लाइनों का, कुछ में बीच की दो लाइनों का और कुछ में चार लाइनों का। तो इनका किस तरह से इन्हें बनाया जाता है और किस तरह से इन लाइंस का यूज़ किया जाता है, मैं स्टेप बाय स्टेप हर लेसन जब बताऊंगा तो उसके अंदर ये चीज़ भी बताऊंगा कि कितनी लाइनों में ये वर्ड बनाया जाता है और किस तरह से उसका मेथड क्या है। तो सबसे पहले हम वर्ड ए अगर शुरू करें बनाने के लिए, तो पेन से बनाने के लिए वर्ड ए बीच की दो लाइनों में, यानी ये तीसरा जो मेथड है हम इसे फॉलो करेंगे और बीच की दो लाइनों में स्मॉल लेटर ए हम बनाएंगे। तो ए बनाने के लिए सबसे पहले इस तरह की एक लाइन आपको बनानी होगी। अब ये लाइन हर वर्ड में कॉमन होगी, वो इसलिए क्योंकि इससे पहले वर्ड ए से पहले अगर कोई वर्ड हो और हमें ए के साथ इसे जोड़ना हो तो ये लाइन जोड़ने के लिए काम आती है। और ये हर वर्ड में इसलिए कॉमन होगी क्योंकि इससे पहले जो भी वर्ड होगा हमें उसे जोड़ने के लिए उस लाइन का यूज़ करना होगा। तो इसलिए यहाँ पर भी इन दो लाइंस के बीच में हम इस लाइन को बनाएंगे। और ये जब लाइन हम बना लें तो उसके बाद फिर इतना हमें घुमाकर यहाँ पर लाकर रोक देना है और उसके बाद इस तरह से लेकर जाना है और यहाँ तक लेकर हमें आ जाना है इस तरह। तो जब ये इतना हो, हो जाए तो उसके बाद यहाँ तक जब हम लेकर चले गए तो उसके बाद ये थोड़ा सा ऊपर इस लाइन को ले जाना है और एक क्रॉस लाइन इस तरह से लानी है और ऊपर लेकर चले जाना है। अब इस लाइन को हमें यहाँ तक ऊपर इसलिए ले जाना है कि जिस तरह से हमने ये एक क्रॉस लाइन इधर बनाई थी उसी तरह से एक क्रॉस लाइन इधर बनाना है। ये हम इससे पहले कोई लफ्ज़ जुट हो तो उसे जोड़ने के लिए, और यहाँ पे अगर ए के बाद इस तरह से कोई लफ्ज़ यहाँ पे जोड़ना हो तो हम इस लाइन का यूज़ करेंगे। तो ये लाइन भी हर वर्ड में तकरीबन कॉमन होगी और हमें इस लाइन के साथ इस लाइन को भी इसी ढंग से बनाना होगा। तो इस तरह से और फिर ये इस तरह। तो थोड़ा सा क्रॉस तमाम वर्ड्स हमें बनाने होते हैं तो वर्ड ए भी इसी ढंग से हम बनाएंगे। तो इस तरह, फिर इस तरह। तो इस तरह से बहुत ही इजीली इन दो लाइंस के बीच में हम स्मॉल लेटर ए बना सकते हैं। तो आप ही, आप भी इस मेथड को सही ढंग से फॉलो करें तो बहुत ही आसानी से, बहुत ही इजीली घर बैठे आप पेन से कर्सिव स्मॉल लेटर ए बना सकते हैं। अब स्मॉल लेटर ए हम पेन से बनाने के बाद निब से अगर बनाना चाहें तो किस तरह से बनाएंगे, हम आगे इसे देखते हैं।
तो इसी तरह इन दो लाइंस के बीच में हम वर्ड ए जो स्मॉल होता है उसे बनाते हैं। तो स्मॉल ए बनाने के लिए इसी तरह से एक लाइन इन दो लाइंस के बीच में हमें बना देना है। और इस लाइन को मैं बता चुका हूँ कि यह ये हर लफ्ज़ में कॉमन होगी क्योंकि जोड़ने के लिए इस लाइन को हम बनाते हैं। तो इस तरह से जब हम बना लें तो फिर थोड़ा सा हमें निब को इस तरह से झुका देना है और यहाँ पर उल्टा हमें ले जाते हुए थोड़ा सा प्रेशर डालना है और इस तरह से यहाँ पर एक बारीक हिस्सा लेकर आ जाना है। तो एक क्रॉस लाइन थोड़ा सा इस तरह से गोलाई में लाना है और इस तरह से ऊपर लेकर चले जाना है। तो ये इतना हिस्सा जब हम बना लेते हैं तो उसके बाद थोड़ा सा प्रेशर डालते हुए फिर यहाँ पर ऊपर हमें लेकर जाना है इस तरह से और थोड़ा सा इसके ऊपर प्रेशर डालना है निब के ऊपर और इस तरह से एक बारीक पार्ट। तो इस तरह से बारीक यहाँ पे हमें थोड़ा सा प्रेशर डालना है, बारीक लाइन प्रेशर डालना है, फिर यहाँ तक लाने के बाद एक बारीक हिस्सा। तो इस तरह से वर्ड ए जो है स्मॉल हम फॉर्म करेंगे।
तो तमाम वर्ड्स तिरछे होंगे और इस चीज़ का भी हमें ध्यान रखना है कि एक और दो, इन दो जगह पे हमें थोड़ा सा प्रेशर डालना है जिससे ये हिस्सा मोटा मोटा बने और बाकी जगहों पे हमें बारीक पार्ट बनाना है। तो इस तरह से वर्ड ए हम बनाएंगे।